चेक एक एकागर विश्वास और कर्म के प्रती समर्पण आज हम सभी के समक्ष सर्दार वल्लब भाई पटेल के अखंड भारत के सूद्रड संभ है इन संभों से एक भारत की नीव रखने वाले ये युग पुरुश आज हमारे बीच ना होते हुए भी अपने विचारों से विद्यमान है जिन्होंने अखंड राष्ट के रूप में हमें आज ये परिवेश प्रदान किया है आईए उसी महामानव के इस रेकोडेट संभोधन को सुनते हैं और अपने आपको धन्ने करते हैं आज इश्वर के क्रपा से हम मुलत में एक प्रकार के शान्ती स्थापित कर सके हैं और दूसरा जैसा एकोमी मामला था वैसा एक पेचीदा मामला देशी रयासत्व का था जब सर्वबोम सक्ता हिंदुस्तान में से अपना विस्त्रा लपेट के चली और जब उसने अलान किया कि इदर पेरेमाउंट से खतम होती है उस समय पर मुलक में क्या होगा और मुलक एक रहेगा या तो उसका टुकडा टुकडा हो जाएगा उस बारे में बहुत लोगों का अलग-अलग ख्याल था और बहुत लोग चिंता में गिरे थे लेकिन जो राजा महराजा हो थे उसमें से बहुतों ने काफी स्वदेशा बिमान बताया और भारत की सरकार को साथ दिया उसके लिए मैं आज इन लोगों को निवाद देना चाहता हूँ और मैं कहना चाहता हूँ कि उनकी मदद से आज मुलत में जो एक्ता हुई है वो सेंक्रों साल पहले कभी नहीं थी इतनी एक्ता हमने बनाई है और जो काम हमें करना है वो काम हम करे तो सारी दुनिया में हिंदुस्तान जो अपना योग्यस्थान है वो ले सकता है और मुझे विश्वास है कि इस रास्ते पर जो रास्ता गांदी जी ने हमको बताया है उसी पर हम चलेंगे तो हमारी जगा सारी दुनिया में बहुत उंची होगी इन वादियों में गुंज रही एक्ता की प्रेणा मुर्ती भारत रत्न पुझ सरदार की आवाज उनके विचार और उनकी विराठ प्रतीमा हमें भारत की एक्ता के लिए समर्पित होने का जैसे आहवान दे रही थी और इसी जजबे को आगे बढ़ाते हुए जन जन के प्रिया संपूर्ण राष्ट की प्रगती के पथ प्रदर्शक देश के यशस्वी प्रधान मंत्री आदर्निय श्री नरिंद्र मोधी जी भारत माता की भारत माता की भारत माता की आप सभी युवाओं का जाबाजों का ये उच्छा राष्ट्य एक तादिवस की बहुत बड़ी ताकत है एक तरह से मेरे सामने लगु भारत मिनी इंडिया का स्वरूप दिख रहा है राज्य अलग है भाशा अलग है परंपरा अलग है लेकिन यहां मौजूद हर व्यक्ति एक ताकी मजबूत डोर से जुड़ा हुआ है मन के अनेक है लेकिन माला एक है तन अनेक है लेकिन मन एक है जैसे 15 अगस हमारी स्वतंत्रता के उत्सव का और 26 जन्वरी हमारे गणतंत्र के जैगोष का दिवस है उसी तरह 31 अक्तुबर का ये दिन देश के कोने कोने में राष्ट्रियता के संचार का पर्व बन गया है 15 अगस को दिल्ली के लाल किले पर होने वाला आयोजन 26 जन्वरी को दिल्ली के कर्तव व्यपत पर परेड और 31 अक्तुबर को स्टेची अफ यूनिटी के सानित्य में मान नर्वदा के तट पर राष्ट्री एकता दिवस का ये मुख्य कारकम राष्ट्र उत्थान की त्री शक्ती बन गये है आज यहां पर जो परेड हुई जो कारकम प्रस्थूत किये गए है उन्हांने हर किसी को अभिवूत किया है एकता नगर में आने वालों को सिर्फ इस भव्य प्रतिमा के ही दर्सन नहीं होते उसे सरदार साप के जीवन उनके त्याग और एक भारत के निर्मान में उनके योगदान की जलग भी मिलती है इस प्रतिमा के निर्मान गाता में ही एक भारत त्रेष्ट भारत की भावना का प्रतिम है इसके निर्मान के लिए देश के कोने कोने से किसानों ने खेती के ओजार दिये लोह पुरुष की प्रतिमा के लिए लोहा दिया देश के कोने कोने से मिट्टी लाकर यहाँ बॉल अफ यूनिटी का निर्माण हुआ यह कितनी बड़ी प्रेणा है इसी प्रेणा से ओत प्रोत करोडों की संख्या में देश वासी इस आयोजन से जुड़े हुए है लाखों लोग देश भर में रन फॉर यूनिटी में हिस्सा ले रहे हैं एकता के लिए दोड़ लाखों लोग सांस्कृतु कारकमों के जरिये इसका हिस्सा बन रहे हैं जब हम देश में एकता का ये प्रवाद देखते हैं जब एक सो चालीस करोड भारतियों में एक जुड़ता के ये भाव देखते हैं तो ऐसा लगता है जैसे सरदार साप के आदर्श ही एक भारत स्रिष्ट भारत का संकल्प बनकर हमारे भीतर दोड रहे हैं मैं इस पामन अवसर पर सरदार वल्लभाई पटेल के चरणों में नमन करता हूं मैं सभी देश्वासियों को राष्ट्रे एकता दिवस की अनेक अनेक शुब कामनाई देता हूं मेरे परिवार जनों आने वाले पत्ती साल भारत के लिए इस सताब्दी के सबसे महत्वपूर्ण पत्ती साल है इन 25 वर्षों में हमें अपने इस भारत को सम्रुद्ध बनाना है हमारे भारत को विक्सित बनाना है आजादी के पहले पत्तीस साल का एक ऐसा कालखंड आया था पिछ्री सताब्दी में जिसमें हर देश वासी ने स्वतंत्र भारत के लिए खुद को खपा दिया था अब सम्रुद्ध भारत के लिए वैसे ही अगले पचीस वर्ष का अमृत काल हमारे सामने आया है आउसर बन गया है हमें सरदार पटेल की प्रेणा से हर लक्ष को हासिल करना है आज पूरी दुनिया भारत को देख रही है आज भारत उपलब्दियों के नए शिखर पर है जी ट्विंटी में भारत के सामर्थ को देख कर दुनिया हैरान हो गई है हमें गर्व है कि हम विश्व के सबसे बड़े लोकतंतर के साग को नई उचाई पर ले जा रहे है हमें गर्व है कि अनेक वैश्विक संकटों की बीच हमारी सीमाय सुरक्षित है हमें गर्व है कि अगले कुछ वर्षों में हम दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी आर्थीक शक्ती बनने जा रहे हैं हमें गर्व है कि आज भारत दुनिया का कोई देश नहीं पहुँच पाया हमें गर्व है कि आज भारत तेजस फाइटर प्रेन से लेकर आनेस विक्रान तक खुद बना रहा है हमें गर्व है कि आज भारत हमारे प्रफेशनल्स दुनिया की अरबों, खरबों, डॉलर की कमपनियों को चला रहे हैं नेत्रुत्व कर रहे हैं हमें गर्व है कि आज दुनिया के बड़े-बड़े स्पोर्ट्स इवेंट्स में तिरंगे की शान लगातार बढ़ रही है हमें गर्व है कि देश्ट्य युवा बेटे-बेटियां रिकॉर्ड संख्य में मेडर्स जीत रहे हैं साथियों इस अमरत काल में भारत ने गुलामी की मानसिक्ता को त्याग कर आगे बढ़दे का संकल्प लिया है अम विकात भी कर रहे हैं और अपनी विरासत का समरक्षन भी कर रहे हैं भारत ने अपनी नव सेना के द्वज पर लगे गुलामी के निशान को हटा दिया है गुलामी के दौर में बनाए गए गेर जरूरी कानुनों को भी हटाया जा रहा है आई पी सी की जगह भी भारतिय न्याय सहीता लाई जा रही है इंडिया गेट पर जहां कभी विदेशी सत्ता के प्रतिनिदी की प्रतिमाथी अब नेताजी सुहास की प्रतिमाह में प्रेणा दे रही है साथियों आज ऐसा कोई लक्ष नहीं है जो भारत पान सके ऐसा कोई संकल्प नहीं है जो हम भारत वासी मिलकर सिद्ध ना कर सके बीते नव वर्षों में देश ने देखा है कि जब सब का प्रयास होता है तो और संभव कुछ भी नहीं होता है किसने सोचा था कि कभी कश्मीर आर्टिकल 370 से मुक्त भी हो सकता है लेकिन आज कश्मीर और देश के बीच आर्टिकल 370 की वो दिवार गिर चुकी है सरदार साब जहां भी होंगे सबसे ज़्यादा प्रस्दत आनुभाव करते होंगे और हम सब को आश्रवात देते होंगे आज कश्मीर के मेरे भाई बहन आतंगबाद के साए से बहारा कर खुली हवा में सांस ले रहे हैं देश के विकास में कदम से कदम मिला कर चल रहे हैं यहां जो मेरे एक तरफ सरदार सरोवर बांध है वो भी पांच छे दसक से लटका हुआ था सबके प्रयास से इस बांध का काम भी बिते कुछ ही वर्षव में पुरा हुआ है साथियों संगल्प से सिद्धी का एक बहुत बड़ा उदारांग हमारा यह एकता नगर भी है दस पंदरा बर्ष पहले किसी ने सोचा भी नहीं था कि केवडिया इतना बदल जाएगा आज एकता नगर की पहचान ग्लोबल ग्रीन सीटी के तोर पर हो रही है यही वो शहर है जहां से दुनिया भर के देशों का ध्यान किचने वाले मिशन लाइप की शुरुवात हुई थी जब भी मैं हां आता हूँ इसका आकर्षन और बढ़ा हुआ दिखता हूँ रिवर राफ्टिंग एकता कुरूच एकता नर्शरी एकता मौल आरोग्यवन कैक्टस और बटरफ्लाइ गार्डन जंगल सफारी मियावा की फोरेस मेज गार्डन यहां परियट्रकों को बहुत आकर्षित कर रहे हैं पिछले छे महने में ही यहां देड़ लाग से जादा पैड लगाये गए हैं सोलर पावर जनरेशन में सीटी गैस डिस्रिबिशन में भी एकता नगर भावत आगे चल रहा है आज यहां एक स्पेश्यल हेरिटेज ट्रेइन का एक नया आकर्षन भी जुड़ने जा रहा है एकता नगर स्टेशन और अमदाबाद के भी चलने वाली इस ट्रेइन में हमारी विरासत की जलक भी है और आदुनिक सुविधाई भी है इसके इंजीन को स्टीम एंजीन का लूक दिया गया है लेकिन यह चलेगी भीली से एकता नगर में इको फ्रेंडली ट्रांस्पोर्ट की विवस्ता भी की गई है अभी हाँ परियाटकों को इबस इगोल्फ कार्ट और इस साइकल के साथ पब्लिक बाइक शेरिंग सिस्टिम की सुविधावी मिलेगी पिछले पांच वर्षों में देड़ करोड से जादा परियाटक यहाँ आ चुके है और यह संख्या निरंतर बढ़ती जा रही है इसका बहुत बड़ा लाब यहां के हमारे आदिवासी भाई बेनों को हो रहा है उन्हें रोजगार के नए साधन मिल रहे हैं साथियों आज पूरा विश्व भारत के संकल्प की द्रड़ता को भारत वास्यों के पवरुश और प्रखरता को भारतिये जनशक्ति की जिजिविशा को आदर और विश्वास से देख रहा है भारत की आविश्वस्निया आज तुलनिया यात्रा आज हर किसी के लिए प्रेणरा का केंदर बन चुकी है लेकिन मेरे प्यारे देश्वास्यों हमें कुछ बातों को कभी भी भूलना नहीं है उसो सदा सरवदा याद भी रखना है मैं आज राष्ट्रिय एक्ता दिवस्पर प्रत्य देश्वासी से इस बारे में मेरे मन के भाव आज उनके सामने में प्रगट करना चाहता हूं आज पूरी दुनिया में उथल पूथल मचिव हूई है कोरोना के बात से कई देशों की अर्थववास्ता के हालाथ चर्मरा गई है बहुत खराब है बहुत सारे देश तीस चालीस सालों की सबसे ज़्यदा महंगाई से आज जूज रहे हैं उन देशों में बेरोजगारी लगातार बढ़ रही है ऐसी परिस्तिति में भी भारत दुनिया में अपना पर्चम लहरा रहा है हम एक के बाद एक चुरोंतियों को पार करते हुए लगातार आगे बढ़ रहे हैं हमने नए रिकॉर्ड बनाए है हमने नए पैमाने भी बनाए है पिछले नव साल में देश जिन नितियों और निड़ों के साथ आगे बढ़ा है उसका प्रभाव भी आज जीवन के हर शेत्र में देख रहे हैं भारत में गरीबी कम हो रही है पांच वर्ष में साड़े तेरा करोड से जादा लोग गरीबी से बहार आए हैं हमें विश्वात मिला है कि हम देश से गरीबी को खत्म कर सकते हैं और हमें इसी दिशा में निरंतर आगे बढ़ते ही रह रहा है और इसे लिए प्रतेग भारतवासी के लिए ये समय बहुत महत्वपूर है किसी को भी ऐसा कोई काम नहीं करना है जिससे देश की स्थिर्ता पर आँच आए हमारे कदम भटकने से हम लक्ष से भी भटक जाएंगे जिस परिश्रम से एक सो चालीस करोड भारतिया देश को विकास के पत पर लेकर आए है वो कभी भी वर्थ नहीं होना चाहिए हमें भविश्य को ध्यान में रखना है और अपने संकल्पों पर दटे रहना है मेरे देश स्वासियों देश के पहले गिरमंत्री होने के ना थे सरदार पटेल देश की आंत्रिक सुरक्षा को लेकर बहुत सक्त रहते थे लोग पुरुस्त है ना पिछले नव वर्षों से देश की आंत्रिक सुरक्षा को कई मोर्चों से चुनावती मिलती रही है लेकिन हमारे सुरक्षा बलों की दिन रात की मैनत भी और उसकी वेजय से देश के दुश्मान अपने मनसुबों में पहले की तरह कामियाब नहीं हो पा रहे है लोग अब भी उस दौर को नहीं भुले हैं जब भीड भरी जगों पर जाने से पहले मन संका से भर जाता था त्योहारों की भीड बाजार पब्लिक प्लेस और जो भी आर्थिक गतिविदियों के केंद्र होते थे उन्हें निशाना बना कर देश के विकास को रोकने की साजिस होती थी लोगों ने बलास के बाद की तबाही देखी है बम के दमागों से भी बरबादी देखी है उसके बाद जाच के द्राम पर उस समय की सरकारों की सुस्ती भी देखी है आपको देश को उस दौर में वापस लोटने नहीं देना है हमारे सामर्थ से उससे रोकते ही रहना है जो लोग देश की एकता पर हम लेकर रहे हैं हम सभी देशवासियों को उन्हें जनना है पैचानना है समझना है और उनसे सतर्क भी रहना है साथियों देश की एकता के रास्ते में हमारी विकास यात्रा में सबसे बड़ी रुकावट है तुष्टी करण की राजनीती भारत के बीते कई दसक साक्षी है कि तुष्टी करण करने वारों को आतंक बाद उसकी भायानकता उसकी विक्रालता कभी दिखाई नहीं देता तुष्टी करण करने वारों को मानवता के दुष्वनों के साथ खड़े होने में संकोच नहीं हो रहा है वातंकी गतिविद्यों की जाच में कोता ही करते हैं वो देश विरोधी तत्वपर सक्ति करने से बचते हैं तुष्टी करन की सोच इतनी खतमनाख है कि वातंकीों को बचाने के लिए अदालत तक पहुँच जाती है ऐसी सोच से किसी समाज का भला नहीं हो सकता इससे कभी देश का भी भला नहीं हो सकता एकता को खत्र में डालने वाली ऐसी सोच से हर पल हर समय देश के हर कोने में हर देश वासी को सावधान रहना ही है मेरे प्यारे देश वासी ओ अभी देश में चुनाव का भी माहोल बना हुआ है राज्यों में चुनाव की प्रक्रिया चली रही है और अगले साल लोग सभा के भी चुनाव होने वाले हैं आपने देखा होगा कि देश में एक बहुत बड़ा पोलिटिकल धड़ा ऐसा है जिसे सकारात्मग राजनीती का कोई तरीका नहीं दिख रहा दुरभाग्य से ये पोलिटिकल धड़ा ऐसे ऐसे हदकंडों को अपना रहा है जो समाज और देश के खिलाप है ये धड़ा अपने स्वार्थ के लिए देश की एकता अगर तूरती भी है तो उनके लिए उनका स्वार्थ सर्पो परी है इसलिए इन चुनोत्यों के बीच आप मेरे देश स्वासी जनता जनारण आपकी भुमी का बहुत महत्वप्ण हो गई है ये लोग देश की एक जुड़ता पर चोड़ करके अपना राजनिती हीत साधना चाहते हैं देश इन से सतरक रहेगा तभी विकास के अपने लक्षों को प्राप्त कर पाएगा हमें विक्सित भारत का लक्षा हासिल करने के लिए देश की एक्ता बनाय रखने का प्राप्त एक पल भी छोड़ना नहीं है एक कदम भी पीछे रहना नहीं है हमें निरंतर एक्ता के मंत्रों को जीना है एक्ता को साकार करने के लिए हमें अपना निरंतर योगदान देना है हम जिस विक्षेत्र में हो हमें उसमें अपना शत प्रतिशत देना है आने वाली पीडियों को बहतर भविश्य देने का केवल यह उत्तम से उत्तम मार्ग है और यही सरदार साब की हम सभी से अपेक्षा है साथियों आज से माय गौपर सरदार साब से जुड़ी एक राष्ट्रिय प्रतियोगी तापी शुरू हो रही है सरदार साब कीज के माध्यम से देश के युवाओं को उन्हें जानने का और मोका मिलेगा मेरे परिवार जनों आज का भारत नया भारत है हर भारत वासी आज असीम आत्मविश्वास से भरा हुआ है हमें सुनिस्चित करना है कि आत्मविश्वास बना भी रहे और देश बढ़ता भी रहे ये भाव बना रहे ये भंविश्वास बनी रहे इसी के साथ मैं एक बार फिर आदनिय सरदार प्रटेल को 140 करोड देश वासियों की तरप से विनम्रश्वास धानली देता हूं हम सब राष्टी एकता के इस राष्ट उत्सव को पूरे उत्सां से मनाए जीवन में एकता के मंत्र को जीने की आदत मनाए जीवन को हर पल एकता के लिए समर्पित करते रहे इसी कामना के साथ एक बार फिर आप सभी को धेर सारी बढ़ाई भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद दन्यवाद मानने प्रदान मंत्री महदाशी आपके इप्रेणा दाई तुलाप पुरुष की ज्वेंती पर आप सुन रहे थे पर आप को झाल